Hello dear friends, welcome back to RD medical science channel. तो डियर फ्रेंड, आज की जो हमारी वीडियो है नॉन मेडिकल वीडियो है। इस वीडियो में आज हम डिस्कस करेंगे अगर किसी के दो पैन कार्ड होते हैं किसी के पास में, तो उनमें से एक पैन कार्ड को हमें सरेंडर कराना होता है, हम उसको कैंसिल करा सकते हैं, डिलीट करा सकते हैं। तो उसका पूरा प्रोसीजर आज इस वीडियो में लेके आया हूँ। आपको कैसे कहाँ पे जाना होता है, डिस्ट्रिक्ट में जाना होता है या किसी भी इंडिया में आप किसी भी ऑफिस में जाके उसको कैंसिल करा सकते हैं। ऑनलाइन होता है, ऑफलाइन होता है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लगते हैं, क्या फ़ीस वगैरह होती है, इसकी पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। आप सभी रिक्वेस्ट है, अगर चैनल में फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को अधिक से अधिक अपने दोस्तों में, फ्रेंड्स में, ग्रुप वगैरह में शेयर कीजिएगा। क्योंकि किसी किसी बात दो पैन कार्ड होते हैं तो वो सोचते हैं हम तो एक पैन कार्ड को यूज़ कर रहे हैं, एक घर पे रखा हुआ है, कोई प्रॉब्लम नहीं, हम उसको इस्तेमाल नहीं कर रहे। लेकिन उसको घर पे रखना भी गैर कानूनी होता है और उसके लिए आपको जुर्माना भी लग सकता है या जेल भी हो सकती है। तो पूरी वीडियो को देखिएगा और अपने दोस्तों में, फ्रेंड ग्रुप शेयर कीजिएगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि अगर किसी के पास दो पैन कार्ड बन जाते हैं तो उसको बनने का रीज़न होता है, या तो आपने गलती से अप्लाई कर दिया होगा, या फिर आपके पास पहला पहले पहले जो पैन कार्ड था वो आपका गुम हुआ था, उसके बाद आपने कुछ टाइम बाद में फिर से अप्लाई करवा दिया और आपके पास पुराने वाला भी पैन कार्ड मिल जाता है घर पे और दूसरा भी आपके पास नया भी आ जाता है। तो आप क्या करते हैं, पुराने को इस्तेमाल करते रहते हैं और नए वाले को एक साइड में रख देते हैं, ठीक है। या फिर आपको बाय मिस्टेक कहीं से किसी और बंदे ने अप्लाई करवा दिया आपका पैन कार्ड, आपने साइन कर दिए, फ़ोटो लग गई उस पर, वो अप्लाई हो चुका, वो आपके पास आ चुका है। तो कोई ना कोई रीज़न होता है दो पैन कार्ड अप्लाई होने के, ठीक है। मेरे साथ भी ऐसा हुआ था, तो मैं आपको पूरी वीडियो इसलिए बना रहा हूँ कि मेरे को भी काफ़ी परेशानी हुई थी। कुछ लोग कह रहे थे ऑफलाइन होता है, कुछ लोग कह रहे थे ऑनलाइन प्रोसेस होता है, इसलिए मैं आपको ये वीडियो लेके आ रहा हूँ कि ताकि आप लोगों को परेशानी ना हो। तो सबसे पहले आपको एक टोल फ्री नंबर होता है इसका, one eight double zero one eight zero one nine six one. ये आयकर विभाग का टोल फ्री नंबर है, इस पर आप कॉल कर सकते हैं, उनसे आप अपने ए ऑफिस का पता एड्रेस ले सकते हैं, वो आपका पूरी पूरी जानकारी दे देते हैं। दूसरी बात यह है कि ये सबसे पहले आपको अपने डिस्ट्रिक्ट में जाना होता है। डिस्ट्रिक्ट में जो भी आयकर विभाग या इनकम टैक्स ऑफिसर होते हैं वहाँ पे ये पैन कार्ड आपका सरेंडर करना पड़ता है। और इसको सरेंडर करना बहुत ज़रूरी हो चुका है, क्योंकि अगर आपके पास में दो पैन कार्ड हैं, अभी पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक किया जा रहा है, तो अगर आपके पास दो हैं, आप दोनों को इस्तेमाल कर रहे हैं तो वो आपके लिए गैर कानूनी हो जाएगा। तो आपको एक ही रखना होता है, दूसरा जो है आप उसको आधार से लिंक नहीं करेंगे तो वो आपका डीएक्टिवेट हो जाता है, फिर उसको आप इस्तेमाल नहीं कर सकते। अगर आप उसको फिर भी इस्तेमाल करेंगे तो इसका मतलब आप फंस सकते हैं उस चीज़ में, ठीक है। तो आपको ऐसा नहीं करना है, आपको अपना इनकम टैक्स ऑफिस में जाना है और वहाँ पे आपको एक पूरी लिस्ट मिलेगी डॉक्यूमेंट की, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स होते हैं। सबसे पहले ज़रूरी बात तो यह है कि पूरा ऑफलाइन प्रोसीजर होता है, ऑनलाइन के चक्कर में नहीं पड़ना है। ऑनलाइन बंद हो चुका है अब, जितनी भी आप वीडियो देखेंगे यूट्यूब पे आपको सभी ऑनलाइन मिलेंगी, लेकिन ये अभी हाल ही की 10 से 12 दिन पहले की बातें हैं। आपका ऑफलाइन प्रोसेस हो चुका है, ऑनलाइन बंद हो चुका है। आपको इनकम टैक्स ऑफिस में जाना है वहाँ पे, और सबसे पहले आपको एक एप्लीकेशन लिखनी है।
आयकर विभाग को, ठीक है। वो एप्लीकेशन भी मैंने आगे बता रखी है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगे वो भी आपको पूरे आगे मिलेंगे पूरे डिटेल में, ठीक है। आपको एक एप्लीकेशन लिखनी है, उस पर अपने मोबाइल नंबर, अपने सिग्नेचर वगैरह पूरा मेंशन करना है, किन कारण से आपके पास दो पैन कार्ड आए हैं। अगर आपका पैन कार्ड गुम हुआ था या गलती से अप्लाई हुआ है तो पूरा आप उसमें मेंशन कर दीजिएगा, और दोनों के पैन कार्ड के नंबर भी उसमें मेंशन करने हैं, कौन से पैन कार्ड को आप रखना चाहते हैं वो भी उस एप्लीकेशन में आपको मेंशन करना है, ठीक है। दूसरा उसके बाद आता है आपका एफिडेविट। आपको एक कोर्ट में जाना है, एक एफिडेविट बनवाना, वहाँ से उसको वकील से अटैच करवाना है और नोटरी से टिकट वगैरह उस पर लगेंगी। उसके अंदर भी सेम यही प्रोसेस होता है, आपको किस कारण से अप्लाई हुआ था, कौन सा आप रखना चाहते हैं और कौन सा पैन कार्ड आप सरेंडर करना चाहते हैं, पूरी एप्लीकेशन उसके एफिडेविट के अंदर ये मेंशन होगा, ठीक है। क्या होगा, जिस पैन कार्ड को आप कैंसिल कराना चाहते हैं, सरेंडर करना चाहते हैं, वापस जमा करना चाहते हैं, वो पैन कार्ड आपका ओरिजिनल लगेगा, ठीक है। ये ध्यान रखना है, फोटो कॉपी नहीं लेके जानी उसकी, ओरिजिनल लगेगा। एक फ़ोटो कॉपी आप रख करके अपने पास रख सकते हैं, कभी काम पड़ता है, अभी आपका डिलीट नहीं होता है, सरेंडर नहीं होता है, तो आप उनको दिखा सकते हैं, ठीक है। ये तो ये आपको ओरिजिनल लेके जाना है। दूसरा, पैन कार्ड की फ़ोटोकॉपी लगेगी, जिस पैन कार्ड को आप रखना चाहते हैं उसकी फ़ोटोकॉपी लगेगी। नेक्स्ट है आपको एड्रेस प्रूफ लगाना पड़ेगा, एक में आप कहाँ के रहने वाले हैं या कहाँ पे रह रहे हैं उसका आप आपको परमानेंट एड्रेस का एक एड्रेस प्रूफ लगेगा। और आगे क्या है कि एक आपको सिविल स्कोर की रिपोर्ट निकलवानी पड़ेगी, साइबर कैफ़े से किसी भी नेटवर्क से, सेंटर से निकलवा सकते हैं, इंटरनेट से आपको सिविल स्कोर निकलवाना पड़ेगा। जिस भी पैन कार्ड को आप कैंसिल करवाना चाहते हैं उस पैन कार्ड का आपको सिविल स्कोर निकलवाना पड़ेगा, ठीक है। तो ये सभी डॉक्यूमेंट्स लगते हैं आपको। उसके बाद उन सभी डॉक्यूमेंट्स को इकट्ठे करके आप स्टेपल कर सकते हैं। ओरिजिनल जो पैन कार्ड है वो सबसे ऊपर आपको स्टेपल करना है और उन सभी की एक फ़ोटोकॉपी कर लीजिएगा आप, ठीक है। वो फ़ोटोकॉपी आप जब जमा करेंगे वहाँ पे आयकर विभाग में तो उसकी एक रिसिप्ट मिलेगी आपको, वहाँ से आप स्टैंप लगा के आपको दे देंगे साइन करके, अगर जो आपने यहाँ पे जमा कर दिया है। रिसीप्ट ज़रूर लेनी है, कई बार आपको कैंसिल नहीं हो पाता है, आपको बार बार चक्कर काटने पड़ेंगे तो उस टाइम आपको दिक्कत हो जाएगी, इसलिए वहाँ पे फ़ोटोकॉपी करके उसकी रिसिप्ट लेनी है या फ़ोटो आप फ़ोन वगैरह में क्लिक कर सकते हैं सभी डॉक्यूमेंट्स की आपने क्या क्या जमा किए हैं। ये पूरा ऑफलाइन प्रोसेस होता है, कोई दिक्कत नहीं, कोई फीस नहीं लगती इसके अंदर, ठीक है। कोई घबराने की बात नहीं होती। वहाँ पे आप जाएंगे आराम से, बहुत सारे कैंडिडेट आते रहते हैं, हर किसी बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं। आपकी कोई फीस नहीं है, कोई चार्ज नहीं है, कोई पैसे नहीं लेते किसी तरह के। आपको जाना है, अपनी एप्लीकेशन लिखनी है, अपने सभी डॉक्यूमेंट सबमिट करने हैं और वहाँ पे दे देने हैं। पंद्रह से बीस दिन में आपका कैंसिल हो जाता है, आप दोबारा से उसको चेक करवा सकते हैं किसी भी साइबर कैफ़े से। ये पूरा प्रोसेस होता है। तो एक छोटी सी वीडियो थी, इन्फॉर्मेशन वीडियो थी, जो जो डॉक्यूमेंट्स लगाए हैं मैंने वो आपको आगे मिल जाएंगे अपनी आईडी प्रूफ वगैरह के साथ में, ठीक है। पूरा देख लीजिएगा वीडियो, स्किप मत कीजिएगा, अच्छे से देख के समझ के तभी आपको जाना है। छोटी सी गलती से आपको बड़ी समस्या हो सकती है।
तो डियर फ्रेंड्स, ये हमारे पैन कार्ड को सरेंडर करने की या डिलीट करने की लिस्ट है डॉक्यूमेंट्स की, कौन कौन डॉक्यूमेंट्स हमें लगाने होते हैं उनके साथ में। तो सबसे पहले तो हमें एक एप्लीकेशन लिखनी होती है, जिस एप्लीकेशन में हम मेंशन करते हुए हमारे दो पैन कार्ड में है, दो पैन कार्ड हैं और ये पैन कार्ड नंबर मैं बंद करना चाहता हूँ और दूसरे वाले को मैं बंद कर चालू रखना चाहता हूँ, ठीक है। और इस पैन कार्ड ये मेरा गलती से अप्लाई हुआ है या फिर आपने जानबूझ के दो बार अप्लाई किया था किसी कारण से, या आपका पैन कार्ड गुम हुआ था, वो भी जो भी आपका रीज़न है वो आपको एक एप्लीकेशन के अंदर मेंशन करना है। तो नंबर एक पर आपको एप्लीकेशन लिखनी है और फिर ये आपको एक कोर्ट में जाके एक एफिडेविट बनवाना है। आप किसी भी साइबर कैफ़े से निकलवा सकते हैं एफिडेविट। वो एफिडेविट भी मैं आपको आगे दिखाऊंगा उसमें क्या मेंशन करना, उसके अंदर भी वही चीज़ें मेंशन करनी होती है जो हमने एप्लीकेशन में लिखी है, ठीक है। वो एक परफॉर्मा होता है, तो वो आपको कोई साइबर कैफ़े वाले एडवोकेट होते हैं, ठीक है, नोटरी वगैरह होते हैं, वो सब निकाल के दे देते हैं आपको वहाँ से। उसके बाद उसे एफिडेविट को आपको वकील के पास जाके अटेस्ट करवाना होता है और वहाँ से नोटरी से टिकट लगवा के उस पर नंबर डलवाने होते हैं। नंबर तीन है original PAN card delete deletion. जिस पैन कार्ड को आप सरेंडर करना चाहते हैं या डिलीट करवाना चाहते हैं वो ओरिजिनल लगेगा आपके पास, ओरिजिनल आपको वहाँ पे देना पड़ेगा। Photocopy of retain PAN card, जिस पैन कार्ड को आप रखना चाहते हैं उसकी फ़ोटोकॉपी लगेगी, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। जिस पैन कार्ड को आप डिलीट करवाना चाह रहे हैं, कैंसिल करवाना चाह रहे हैं ना, वो तो ओरिजिनल लगेगा, और जिस पैन कार्ड को आप रखना चाहते हैं उसकी फ़ोटोकॉपी लगेगी वहाँ पे। एक आईडी प्रूफ लगेगा आपका जो एड्रेस का है, और CIBIL report of surrender PAN card, जिस पैन कार्ड को आप सरेंडर करना चाहते हैं, जिस पैन कार्ड को आप डिलीट कराना चाह रहे हैं, वो उसकी आपको सिबिल स्कोर निकलवाना पड़ेगा। अगर भाई आपने उस पैन कार्ड को कहाँ कहाँ पे यूज किया है उसकी पूरी डिटेल निकल के आ जाती है। तो ये भी आप साइबर कैफ़े से, किसी भी सीएससी सेंटर से, कहीं से भी निकलवा सकते हैं, किसी भी कंप्यूटर सेंटर से, उसकी पूरी लिस्ट लगती है। अगर वो आपने यूज़ नहीं किया है तो आप उसमें मेंशन कर दीजिएगा एप्लीकेशन में कि इस पैन कार्ड को मैंने कभी यूज़ नहीं किया है और उसका सिविल स्कोर है वो निकल के नहीं आ रहा है, तो ये आप उसमें मेंशन कर दीजिएगा अगर आपका सिविल स्कोर नहीं आ रहा। अगर आपने जिस पैन कार्ड को यूज किया है और आप उसे बंद करवाना चाह रहे हैं तो उसका पैन कार्ड का आपको सिविल स्कोर की रिपोर्ट निकाल के वो आपको साथ में लगानी पड़ेगी। तो ये सभी डॉक्यूमेंट्स हैं जो ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स आपको लगेंगे, और ऑफलाइन प्रोसीजर होता है, पूरा ऑफलाइन नहीं होता इसका प्रोसीजर आपका, ठीक है। और ये जो कस्टमर केयर नंबर होते हैं, इन कस्टमर केयर पे आप बात करके आप उनसे जानकारी ले सकते हैं। आपका नियर बाई एओ सेंटर या आयकर विभाग का टैक्स ऑफिस जो है वो कहाँ पे है, तो ये कस्टमर केयर के नंबर होते हैं, इन पर आप कॉल कर, कर सकते हैं, उनसे जानकारी ले सकते हैं। और सबसे ज़रूरी बात यह है कि ये आपके डिस्ट्रिक्ट में होता है, ठीक है। ये नहीं आप कहीं पे नियर बाई आपके कोई भी ऑफिस पड़ रहा है वो अदर डिस्ट्रिक्ट का है, वो आपके डिस्ट्रिक्ट का नहीं है तो आप उसमें चले जाएंगे। ये जो पैन कार्ड आपके डिस्ट्रिक्ट वाइज होते हैं।
ये जो एप्लीकेशन हम लिखते हैं वो एप्लीकेशन हैं, तो ऊपर सबसे ऊपर आपको लिखना है पैन कार्ड को सरेंडर करने के लिए आवेदन कर रहा हूँ। उसके नीचे आपको पैन कार्ड का आयकर विभाग का एड्रेस लिखना है। जो आपके आयकर विभाग का एड्रेस है आपके डिस्ट्रिक्ट में, वो नीचे एड्रेस लिख देना है। उसके बाद नीचे फिर से आपको लिखना है पैन कार्ड को सरेंडर करने के लिए आवेदन पत्र, और ओरिजिनल पैन कार्ड ये आपको लास्ट में ऊपर सबसे ऊपर स्टेपल करना होता है, ठीक है, ये नोट कर लीजिएगा। इसके बाद में आपको वही चीज़ें लिखनी होती है कि जी मेरा नाम ये है और मैं अपना पैन कार्ड इस संख्या को सरेंडर करना चाहता हूँ, ये गलती से बन गया था, गलती से जारी कर दिया गया था इसे, इसको मैंने अप्लाई नहीं किया है, ठीक है। आप कृपया करके आप इसको कैंसिल करने या सरेंडर करने की कष्ट करें। और उसके नीचे आपको जिस पैन कार्ड को रखना चाहते हैं उस पैन कार्ड को मेंशन करना एप्लीकेशन में, और उसको आपको लिखना है कि मैं इस पैन कार्ड को चालू रखना चाहता हूँ, ठीक है। और उसके फिर से आपको नीचे मेंशन कर देना कि कृपया करके इस पैन कार्ड को रद्द करें या कैंसिल करें या डिलीट करने का करें। उसके बाद अपना नंबर, मोबाइल नंबर, आपको अपना एड्रेस मेंशन करना है। उसके बाद आपको एक साइबर कैफ़े से या कोर्ट में जाके आप एक एफिडेविट बनवाएंगे, शपथ पत्र होता है एफिडेविट, ठीक है। उस एफिडेविट को बनवाना है, उसको एडवोकेट से अटेस्ट करवा के नोटरी से टिकट लगेंगी बीस रुपये की, ट्वेंटी रुपीज़ की टिकट लगेंगी, ठीक है। वो उसके ऊपर एक नंबर डाल देते हैं, डेट डाल देते हैं और आपके साइन वगैरह हो जाते हैं उसके ऊपर। इसके अंदर भी वही चीज़ें लिखी हुई हैं कि भाई आपका नाम, आपका परमानेंट एड्रेस क्या है, ठीक है, आपका डिस्ट्रिक्ट क्या है और आपने कैसे कैसे बनवाया है, कौन से पैन कार्ड को आप रखना चाहते हैं और कौन से पैन कार्ड को आप बंद करना चाहते हैं, ये पूरी चीज़ इसके अंदर मेंशन की हुई है। तो ये चीज़ें आपको मेंशन भी करवानी है उसके अंदर प्रॉपरली। ये देखिए आप इसको देख सकते हैं, ये इनको मैं ब्लर कर दूंगा नंबर क्योंकि भाई ये ठीक है, आपके यहाँ पे साइन होंगे और एडवोकेट होगा, वो नोटरी होगी, उनकी स्टैंप लग जाती है यहाँ पे, और आपके दो जगह पे साइन होते हैं। एडवोकेट इसको अटेस्ट कर देंगे। उसके बाद में आपको फिर से आके आयकर विभाग में एक आपका आईडी प्रूफ लगेगा परमानेंट एड्रेस का, उसमें आप अपना आधार कार्ड लगा सकते हैं, वोटर आई कार्ड लगा सकते हैं, कुछ भी लगा सकते हैं। जिस पैन कार्ड को आप रखना चाहते हैं उसकी फ़ोटोकॉपी लगेगी आपकी, उसका ओरिजिनल नहीं लगाना। ओरिजिनल सिर्फ वही पैन कार्ड लगेगा जिसको आप बंद करना चाहते हैं, ठीक है। ये वही एप्लीकेशन जो मैंने अभी आपको बताई थी। और उसके बाद में जैसे आप, आप सभी डॉक्यूमेंट्स हो जाते हैं आपके कंप्लीट सीक्वेंस से, सबसे ऊपर आपको एप्लीकेशन लगानी है, फिर उसके नीचे एफिडेविट लगाना है, उसके बाद आपका आईडी प्रूफ हो जाएगा, उसके बाद आपका ओरिजिनल जिस पैन कार्ड को रखना चाहते हो उसकी फ़ोटोकॉपी और ओरिजिनल जो पैन कार्ड है उसको आप सबसे ऊपर रखेंगे, सबसे ऊपर रख के उसको स्टेपल करेंगे और फिर उस डॉक्यूमेंट की आप फ़ोटोकॉपी करा लेंगे ऊपर वाले पेज की, ठीक है। ऊपर वाले पेज की फ़ोटोकॉपी कराने के बाद में आप इसको वहाँ पे जहाँ पे आप जमा करेंगे, डिपॉजिट करेंगे जिस आयकर विभाग में, वहाँ पे आपको एक रिसीविंग देंगे, उस पर स्टैंप लगा देंगे, अब इतने तारीख में आपको इसको जमा किया। बाय चांस आपका वो कैंसिल नहीं करते हैं, आपके पास कोई नोटिफिकेशन आ जाता है कि आप दो पैन कार्ड यूज़ करें, तो आप उनको दिखा सकते हैं कि मैंने इस तारीख में इस पैन कार्ड को वहाँ पे जमा कर दिया था। तो ये आपको एक रिसीविंग मिलती है लास्ट वहाँ रिसीविंग आपको ज़रूर लेनी है, ठीक है। ये आपके पैन कार्ड के हो चुके थे सभी डॉक्यूमेंट्स। तो ये
और वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और आप हमें फॉलो कर सकते हैं फेसबुक पे, लिंक्डइन पे, ट्विटर पे, इंस्टाग्राम पे आप हमें फॉलो कर सकते हैं R.D. MEDICAL SCIENCE के नाम से। Guys thank you.